वैदिक ज्योतिष शास्त्र में गोमेद को राहु का रत्न कहा जाता है। गार्नेट समूह का रत्न होने की वजह से इसे हिंदी में गोमेद जबकि अंग्रेजी में हेसोनाइट स्टोन कहते हैं। यह सामान्यतः शहद के रंग जैसा होता है और गहरे भूरे या लाल रंग की तरह प्रतीत होता है। गोमेद रत्न में क्रूर और शक्तिशाली राहु ग्रह की ऊर्जा होती है। राहु का कलयुग में अधिक महत्व और प्रभाव है। इस वजह से गोमेद एक प्रभावशाली रत्न है जो राहु ग्रह के दोषों को दूर करता है। गोमेद रत्न के फायदे। गोमेद एक बहुत शक्तिशाली रत्न है और कई मामलों में लाभकारी होता है। इनमें शारीरिक, भावनात्मक और मनोवैज्ञानिक मामले शामिल हैं। गोमेद के प्रमुख लाभ इस प्रकार हैं। गोमेद रत्न उन लोगों के लिए विशेष लाभकारी है जो काल सर्प दोष से पीड़ित हैं। यदि ये किसी व्यक्ति के लिए उपयुक्त रहता है तो काल सर्प दोष से होने वाले बुरे प्रभावों से बचाव करता है। गोमेद उन लोगों के लिए लाभकारी होता है जो राजनीति, जनवरी संपर्क, दलाली से जुड़े व्यवसाय और प्रबंधन से संबंधित कार्य करते हैं, क्योंकि गोमेद के प्रभाव से शक्ति, सफलता और धन की प्राप्ति होती है। यदि जन्मकुंडली में राहु की महादशा और अंतर्दशा के समय कोई व्यक्ति गोमेद रत्न पहनता है तो राहु ग्रह के बुरे प्रभावों से उसकी रक्षा होती है। वे लोग जो पेट संबंधी विकार, सुस्त उपापचय से परेशान हैं, उनके लिए गोमेद धारण करना फायदेमंद होता है, क्योंकि यह स्वास्थ्य और शक्ति को दर्शाता है। गोमेद के प्रभाव से विरोधियों पर विजय मिलती है और मन में आने वाले निराशावादी विचार भी दूर होते हैं। गोमेद रत्न को धारण करने से भ्रम दूर होता है, वैचारिक पारदर्शिता आती है और राहु की दशा अवधि में सुख प्राप्त होता है। गोमेद धारण करने से भय की भावना दूर होती है और किसी भी कार्य को करने के लिए आत्मविश्वास, प्रेरणा व शक्ति मिलती है। गोमेद रत्न के नुकसान। गोमेद या हेसोनाइट स्टोन राहु से संबंधित रत्न है। चूंकि राहु एक क्रूर ग्रह है, ऐसे में यदि इस रत्न को बिना किसी ज्योतिषीय परामर्श और विधिवत तरीके से धारण नहीं किया जाता है तो यह अशुभ फल भी प्रदान कर सकता है। इनमें कुछ बुरे प्रभाव इस प्रकार हैं। ऐसी मान्यता है कि महिलाएं अगर कम चमकीला गोमेद पहनती हैं तो उसके बुरे प्रभाव सामने आते हैं। ये भी माना जाता है कि कम चमकीला गोमेद धारण करने से व्यक्ति की प्रतिष्ठा और व्यक्तित्व पर बुरा असर पड़ता है। यदि कोई व्यक्ति बहुरंग वाला गोमेद रत्न धारण करता है तो उसे स्वास्थ्य और आर्थिक परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। वो गोमेद रत्न जिस पर गहरे दाग होते हैं, ये दुर्भाग्य या दुर्घटना की संभावना को दर्शाता है। गोमेद रत्न कब धारण करना चाहिए? वैदिक ज्योतिष के अनुसार हर व्यक्ति को एक उपयुक्त समय पर गोमेद धारण करना चाहिए। हेसोनाइट या गोमेद रत्न को शनिवार के दिन स्वाति, आर्द्रा अथवा शतभिषा नक्षत्र में पहनना चाहिए। इसके अतिरिक्त आप शुक्ल पक्ष के किसी भी शनिवार को शनि की होरा में गोमेद पहन सकते हैं। गोमेद को केवल चांदी की अंगूठी या लॉकेट में ही पहनना चाहिए। कुछ मामलों में ज्योतिषीय परामर्श के बाद पंच धातु के मिश्रण से तैयार अंगूठी में भी गोमेद रत्न को डालकर पहना जा सकता है।